चलिए हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ग्रामीण विकास में बैंकों की भूमिका, role of bank in village development. इसमें मुख्यतः हमको तीन पार्ट में पढ़ना है हमको, और तीन पार्ट में पढ़ना है मतलब तीन क्लास लगेगा समझ लीजिए। एक तो इंट्रोडक्शन पार्ट, परिचय पार्ट, ठीक। दूसरा हमारा आ, क्या बोलते हैं, आ, ग्रामीण विकास हेतु संस्थागत ढांचा क्या है, ग्रामीण विकास हेतु संस्थागत ढांचा एवं ग्रामीण विकास के लिए कौन-कौन से बैंक बने हैं, बैंकों की स्थापना, ये सेकंड टॉपिक होगा, है ना, ठीक। मतलब institutional structure for village development and establishment of bank, ठीक। उसके बाद अदर थिंग्स देखना है, है ना, जो करंट का टॉपिक होगा, जैसे आपका नाबार्ड, नाबार्ड के बारे में पुनर्जानना है ग्रामीण विकास के लिए, ठीक। बहुत सारे चीज़ें अदर थिंग्स और भी पढ़ना है, है ना। तो देखिए इसमें मुख्यतः आज हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्टरी पार्ट पर। कई जगह मैं देखा हूँ कि ग्रामीण विकास में बैंकों की भूमिका को इकोनॉमिक्स से जोड़ के पढ़ रहे हैं, तो हम लोग भी इकोनॉमिक्स से जोड़ के पढ़ेंगे, लेकिन अदर थिंग्स में। कौन से थिंग्स में, अदर थिंग्स में। लेकिन जो चीज़ मेन चीज़ है जो आपके गवर्नमेंट के बुक में लिखा है, आरबीआई के बुक में जो चैप्टर दिया है, उस चैप्टर के अनुसार हम जाएंगे और इसको पढ़ेंगे, ठीक। उसके अनुसार ही पढ़ना है और वहीं से क्वेश्चन आने के चांसेस है, क्योंकि पर्टिकुलर टॉपिक है, इकोनॉमिक का टॉपिक आप जोड़ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मतलब बेनिफिशियल होगा नहीं, है ना। लेकिन उसको भी पढ़ लेंगे सिक्योर साइट लेने के लिए। तो हम इंट्रोडक्शन में क्या-क्या पढ़ेंगे सर, तो इंट्रोडक्शन में तीन चीज़ पढ़ना है आज हमको, ठीक। कितना चीज़, तीन चीज़ पढ़ना है। पहला देखना है हमको आज़ादी के पहले क्या-क्या हुआ था, आज़ादी के पहले कौन सा प्रयास किया गया था, बिफोर इंडिपेंडेंट, बिफोर इंडिपेंडेंस, ठीक। उसके बाद ऋण वितरण कैसे किया गया था आज़ादी के पहले, ऋण वितरण, ठीक, लोन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक। ऋण वितरण के बाद क्या-क्या प्रॉब्लम आया और आज़ादी के बाद, है ना, आज़ादी के बाद कौन-कौन से प्रयास किया गया आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक, तो इंट्रोडक्टरी पार्ट ही पढ़ना है आज, तो बाकी को हटा दिए रहते हैं, है ना, बाकी हमारा काम का भी तो फिलहाल तो नहीं है। ठीक, तो इसको थोड़ा सा हटा दिए रहते हैं। नोट कर लीजिएगा कौन कौन से टॉपिक कवर किए जा रहे हैं कम से कम, है ना। तो देखिए, तो सबसे पहले बात करते हैं, पहला इंट्रोडक्शन में जो पहला है, आज़ादी के पहले क्या किया गया। तो आज़ादी के पहले आप लोग को पता होगा कि 1931 में पूरा रिसेशन चल रहा था, क्योंकि अमेरिका में पूरा रिसेशन आया हुआ था, ठीक, 1929 से ही, ठीक, पूरे विश्व भर में सबसे बड़ा रिसेशन 1929 से चल रहा था। तो 1931 में ये प्रयास किया गया कि भारत को भी रिसेशन से कैसे हटाया जाए, मतलब, और भारत क्या है, कृषि प्रधान देश है, कृषि मतलब गांव के लोग कृषि पर निर्भर रहते हैं, ठीक। तो 1931 में क्या प्रयास किया गया, जो आप लोग को आरबीआई का गठन ये सब पढ़े होंगे, उसका बेस है ये, है ना। तो 1931 में केंद्रीय बैंक जांच समिति बनाया गया। क्या बनाया गया? केंद्रीय बैंक जांच समिति बनाया गया, ठीक, सेंट्रल बैंक चेकिंग कमेटी बनाया गया। हम पूरे सिफारिशों पर अभी बात नहीं करेंगे, जो ग्रामीण विकास हो सके जिससे, उस पर बात करेंगे, है ना। केंद्रीय बैंक जांच समिति बनाया गया कब? 1931 में, ठीक। और केंद्रीय बैंक जांच समिति के अध्यक्ष बनाए गए भूपेंद्र नाथ को, ठीक, किसको? भूपेंद्र नाथ, इनको याद रखना, ये पूछ सकता है ना, भूपेंद्र नाथ जी को बनाया गया इनके अध्यक्ष केंद्रीय बैंक जांच समिति के। अब ये जांच समिति कुछ सिफारिश की होगी, है ना, कि डेवलपमेंट में कहाँ कहाँ रुकावट आ रहा है, कुछ रिकमेंडेशन किया होगा, ठीक। तो इस रिकमेंडेशन को हमको अच्छे से याद रखना है, ठीक। ग्रामीण विकास के लिए क्या क्या रिकमेंडेशन किए, बस वो देखना है हमको। सबसे पहले ग्रामीणों को, मतलब ग्रामीण विकास के लिए ग्रामीण ऋण प्रोवाइड किया जाए, ग्रामीण ऋण, ठीक, विलेज क्रेडिट प्रोवाइड किया जाए। ग्रामीण ऋण क्यों? क्योंकि आज भी देखना बिना बैंकों, बैंक वाले ऋण, मतलब सरकार तो अपना योजना निकालता है, लेकिन लोन लेना बहुत मुश्किल है ग्रामीणों को तो और ज़्यादा। कृषि के आधार पर लोन किसान क्रेडिट कार्ड से बस मिलता है, और बाकी जो योजनाएं हैं उसमें बहुत माथापच्ची है, ठीक। तो तब से प्रयास कर रहे हैं, अभी तक वो अभी तक ये जारी है, ये बोल सकते हैं। दूसरा, ग्रामीण वित्त पोषण में महाजनों की भूमिका होना चाहिए, बोले ग्रामीण वित्त पोषण में महाजनों की भी भूमिका होनी चाहिए। महाजन मतलब कौन? गांव में देखना ऊंचे जो रहते हैं मुखिया, उसको महाजन बोलते हैं, ठीक है ना। Role of Mahajan in village financing system, ठीक। तीसरा, सहकारी ऋण व्यवस्था होना चाहिए। क्या? सहकारी ऋण व्यवस्था। ये सब कब चल रहा है? बिफोर इंडिपेंडेंस ना। कोऑपरेटिव लोन सिस्टम होना चाहिए बोले। देखना अभी कोऑपरेटिव बैंक, जिला, राज्य सर, सहकारी बैंक, जिला सहकारी बैंक, इसी पर अकाउंट होता है ज़्यादातर किसानों का, ठीक। तो सहकारी ऋण व्यवस्था, कोऑपरेटिव लोन सिस्टम होना चाहिए बोले, ठीक। चौथा एक और मांग किया गया, भूमि बंधक बैंकों की स्थापना किया जाना चाहिए, ठीक। भूमि बंधक बैंकों की स्थापना भी किया जाना चाहिए बोले गए। स्टैब्लिशमेंट ऑफ लैंड, ठीक, बंधक को बोला जाता है मॉर्टेज बैंक। ये क्या होता है? भूमि बंधक बैंक क्या होता है? भूमि को, ठीक, भूमि के बदले, भूमि के कागजों के बदले, जैसे आपके पास किसी किसान के पास दो एकड़ जमीन है, है ना, ठीक, दो एकड़ जमीन है तो दो एकड़ को का पूरे कागजात को बैंक ले लेगा और उसके दो एकड़ के इवोल्यूशन के हिसाब से उसको क्या करेगा, लोन देगा। और जब तक वो लोन नहीं पटा पा पटा लेता तब तक वो कागज किसके पास रहेगा, पूरा डॉक्यूमेंट किसके पास रहेगा, भूमि मतलब बैंक, बैंकों के पास। तो भूमि एक तरीके से बंधक बन जाता है, इसलिए भूमि बंधक बैंकों के बोलते हैं उसको, ठीक, आज भी चलता है। तो ये तो सिफारिशें थी केंद्रीय बैंक जांच समिति की भूपेंद्र नाथ के अध्यक्षता में जो बना था, है ना। अब इसी के अनुसार केंद्रीय बैंक बनाने की सिफारिश भी किया गया, ठीक। इन्होंने बोला एक केंद्रीय केंद्रीय बैंक भी होना चाहिए हमारा, सेंट्रल बैंक भी होना चाहिए, और इसी के लिए सिफारिश के हिसाब से आरबीआई का गठन किया गया, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, बैंकों का बैंक जिसको बोलते हैं, ठीक, केंद्रीय भारत का बैंक, केंद्रीय बैंक बोलते हैं जिसको। आरबीआई का गठन 1935 में किया गया, ठीक। इसका आरबीआई का गठन स्टैब्लिशमेंट कब किया गया? 1935 में, और 1949 में इसको राष्ट्रीयकृत किया गया। राष्ट्रीयकृत करना मतलब पूरे राष्ट्र के लिए लागू कर देना, नेशनलाइजेशन ठीक किया गया, है ना। ये तो लेकिन सिफारिशें होती गई, कुछ किया नहीं गया, आ, मतलब किसानों को बहुत अभी भी प्रॉब्लम हो ही रहा था लोन लेने के लिए। तो यहाँ पे बस ये याद रखना है अभी तक हमको कि सिफारिशें हुई, ये हुआ वो हुआ, मतलब इनका केंद्रीय बैंक ब-, कैसे बना, केंद्रीय आरबीआई का गठन कब हुआ, राष्ट्रीयकृत कब हुआ, इनके सिफारिश कौन-कौन से थे ग्रामीण, अ, विकास के लिए, ठीक। निम्न में से कौन-कौन से केंद्रीय बैंक जांच समिति के सिफारिश से ग्रामीण विकास के लिए ऐसा आ सकता है, या ग्रा-, अ, केंद्रीय बैंक जांच समिति का गठन कब हुआ, ये आता है ज्यादातर क्वेश्चन 1931 में, है ना। ये आज़ादी के पहले की घटना है, है ना। तो आज़ादी के पहले बस इतना चीज हुआ था और किसानों पर ध्यान नहीं दिया गया, तो आज़ादी के पहले वाला घटना तो ठीक है, है ना। लेकिन इसके हिसाब से अब देखा गया कि कहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है, तो कहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है, तो ऋण डिस्ट्रीब्यूशन मंगाया गया, और इसको थोड़ा सा याद रखना है आपको, ठीक। ऋण जो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा था कहाँ कहाँ जा रहा है, ठीक। तो ऋण डिस्ट्रीब्यूशन में दूसरा चीज हमको पढ़ना है लोन डिस्ट्रीब्यूशन। एक कॉलम में हम लोग देखेंगे ऋण वितरण संस्था के अनुसार, ठीक, ऋण वितरण संस्था अनुसार ये देखना है हमको, loan distribution based on institutions, ठीक। तो एक कॉलम में हमको देखना है साख संख्या क्या क्या था, ये पहले की बात हो रही है ना, ठीक है ना। क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस कौन कौन थे, थे क्रेडिट साख संस्था या क्रेडिट इंस्टीट्यूशन मतलब गांव वाले या किसान या ग्रामीण बा-, अ, अ, ग्रामीण जो लोग हैं वो किन किन लोगों से ऋण ले रहे थे, कहाँ कहाँ से कितने कितने परसेंट ऋण, ऋण ले रहे थे, ठीक, इसको देखा गया। और संस्था का ग्रामीण कृषक के संस्था का दूसरे कॉलम में बनाइएगा, संस्था का ग्रामीण कृषक के संस्था का ग्रामीण कृषक के कुल लिए गए कर्जों का कर्ज का अनुपात प्रतिशत, कुल लिए गए कर्ज का अनुपात प्रतिशत कितना है, ये देखना है हमको, ठीक। इसमें जो जो मैं बोलूँगा उसका अच्छे से याद रखिएगा। The percentage of institutional department, the percentage, इसको इंग्लिश में बोलेंगे the percentage of institutional ग्रामीण कृषक के कुल, हाँ, इंस्टीट्यूशंस, है ना, ठीक, the percentage of institutional department to the rural farmer, to the rural farmer, to the rural farmer, ठीक। ये क्या क्या थे, जैसे अब देखिए ये दो कॉलम कर लिए। पहला बोले सरकार से ग्रामीण लोग कितने परसेंट लोन लिए हैं, तो कुल परसेंटेज हंड्रेड में से, ठीक, थ्री पॉइंट थ्री परसेंट को बस लोन लिया दिया गया है, ठीक, थ्री पॉइंट थ्री परसेंट। उसके बाद सहकारिता से, सहकारिता से, कोऑपरेटिव से, है ना, ठीक, कोऑपरेटिव बैंक जैसे होते हैं वैसे ही वहां पे भी थे थ्री पॉइंट वन परसेंट। सबसे इंपॉर्टेंट यही है, इसको याद कर लीजिए, ठीक, मोस्ट टाइम पे डाल लीजिए। तीसरा, रिश्तेदारों से कितना कितना लिए हैं, रिलेटिव से, ठीक, तो रिलेटिव से लिए थे फोर्टीन पॉइंट टू परसेंट, एक दूसरे को मांग के गांव वाले चला रहे थे मतलब, ठीक। उसके बाद भूपति, भूपति से, लैंड ऑनर से, लैंड ऑनर से, ठीक, तो लैंड ऑनर का परसेंटेज था one point five percent, one point five percent. पहले भूपति सिस्टम चलता था ना, भूमि के पति मतलब भूमि और लैंड का ऑनर कौन है उसके हिसाब से, ठीक। उसके बाद बड़े किसान महाजन से, बड़े किसान महाजन जिसको बोलते थे आप लोग, है ना, मैं इंग्लिश में महाजन लिख दे रहा हूँ, ठीक, बिग फार्मर लिख सकते हो। ये इनसे twenty four point nine percent, twenty four point nine percent बड़े किसान पर निर्भर थे, ठीक। अब अभी भी देखिएगा, कभी-कभी बताता है, पुराना मूवीज देखोगे तो बड़े किसान जी कैसे लूटते थे और बड़े किसान से कैसे, अ, मांगते थे, उनका भूमि कैसे छीना जाता था, ठीक, कुछ पैसों के लिए, है ना। साहूकार होते थे अलग, जो सिर्फ लोन देने का का-, कार्य करते थे, है ना, ठीक। तो साहूकार, तो साहूकार से सबसे ज़्यादा लिया जाता था फोर्टी फोर पॉइंट एट परसेंट, ठीक, फोर्टी फोर पॉइंट एट परसेंट निर्भर थे साहूकार पे, ठीक। उसके बाद व्यापारी, व्यापारियों से, बिजनेसमैन से, ठीक, बिजनेसमैन से कम था 5.5 परसेंट, 5.5 परसेंट, ठीक, इधर नहीं दिखेगा करके इधर लिख दे रहा हूं मैं, ठीक, आप लोग इसी के नीचे लिखते जाइएगा। वाणिज्यिक बैंक से, ठीक, मतलब कॉमर्शियल बैंक, वाणिज्य बैंक से कितना, कॉमर्शियल बैंक से, कॉमर्शियल बैंक के बाद एक और कैटेगरी आएगा अदर करके, अन्य करके, ठीक। तो वाणिज्यिक बैंक से कितना था, तो वाणिज्य बैंक से 0.9 परसेंट, zero point nine percent और अदर से 1.8 परसेंट, कितना 1.8 परसेंट। टोटल करोगे तो देखना 100 परसेंट आएगा। क्या आएगा भाई, 100 परसेंट आएगा। तो यहाँ पे ध्यान देने वाला ये बात है हमारा, तो यहाँ पे ध्यान देने वाला मुख्य चीज क्या है, यहाँ पे ये कंक्लूजन, कंक्लूजन निकाला गया, ठीक, कि यहाँ तो ग्रामीण विकास के लिए, ग्रामीण विकास कब होगा, जब कृषि या कृषि दोनों दे सकता है, कृषि के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, ठीक, कृषि एग्रीकल्चर के लिए या विलेज डेवलपमेंट के लिए देखा गया कि बैंकों की भूमिका, बैंकों की भूमिका लगभग जीरो है, ठीक, रोल ऑफ बैंक बोला जा सकता था कि लगभग जीरो है, क्योंकि चलो ठीक है, रिश्तेदार बैंक तो है नहीं, भूपति बैंक तो है नहीं, बड़े किसान बैंक तो है नहीं, साहूकार बैंक तो है नहीं, व्यापारी बैंक तो है नहीं, ठीक, अदर्स बैंक तो है नहीं, है ना, ठीक, सरकार से कुछ डॉक्यूमेंट से ले सकते थे, चलो ठीक है, सरकार भी बैंक नहीं है, बस एक चीज बचता था 3.1 परसेंट, बस कितना सहकारिता से कितना मिल रहा था 3 पॉइंट, तो 100 परसेंट में 3.1 परसेंट लगभग नगण्य माना गया, जीरो माना गया, ठीक। तो जीरो ग्रामीण विकास के लिए बैंकों की भूमिका लगभग जीरो है बोला गया। अब बोला गया कि इसको स्ट्रांग करना चाहिए और इनको और आगे बढ़ाना चाहिए, कोऑपरेटिव जो, जो बैंक है, ठीक, उसका, उसके साथ साथ वाणिज्यिक बैंक को भी ग्रामीण विकास पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि भारत एक ग्रामीण प्रधान देश ही है, ठीक। भारत में देखा जाए तो ज़्यादातर ग्रामीणों में विकास, ग्रामीणों, ग्रामीणों में रहते थे पहले तो और भी ज़्यादा, अभी तो शहरीकरण थोड़ा सा हो रहा है, ठीक। तो ये ऋण वितरण आपको अच्छे से याद रखना है, है ना, कि कैसा था। तो यहाँ पे किसको किसको याद रखना है, सहकारिता के लिए कितना परसेंट था, 3.1 परसेंट ग्रामीण विकास का, लगभग नगण्य, है ना। सबसे ज्यादा कहाँ से मांगते थे, तो साहूकार पर निर्भर थे, किस पर, साहूकार पर निर्भर थे, ठीक, ये थोड़ा याद रखना है ना। तो ये दोनों डेटा को डेटा के साथ याद रखना, साहूकार पर कितना परसेंट निर्भर थे और सहकारिता का कितना परसेंट रोल था। अब आजादी के बाद क्या किया गया, ये आजादी जब हुआ हमारा 1947 की स्थिति है, है ना, कब की स्थिति है, 1947 की स्थिति, जो डेटा दिया गया था। अब आज़ादी के बाद क्या प्रयास किया गया उस पर डिस्कस करना हमको, ठीक। देखिए आज़ादी के बाद बोला गया, पहले तो हम तीसरा इंट्रोडक्टरी पार्ट का तीसरा पार्ट है, पहले तो हम अपने ही, ठीक, जो परेशानियां थे उस पर जूझ रहे थे, बैंकों पर ध्यान ही नहीं दिए, ठीक। 1966 में, है ना, 1966 में अखिल भारतीय ग्रामीण ऋण समीक्षा समिति बना। क्या बना? अखिल भारतीय ग्रामीण, सॉरी, ग्रामीण ऋण समीक्षा समिति का गठन किया गया, ठीक। All Indian rural, all India rural, ठीक, रूरल क्रेडिट, ऋण को क्रेडिट लिखते हैं, क्रेडिट रिव्यू कमेटी। ये भी पूछा जा सकता है कि इसका गठन कब किया गया था। अखिल भारतीय ग्रामीण ऋण समीक्षा समिति का गठन 1966 में किया गया, ठीक। और ये भी कुछ सुझाव दिए कि कैसे, रिकमेंड किए कि कैसे हम, ठीक, ग्रामीण विकास के लिए बैंकों की भूमिका को बढ़ा सकते हैं। तो ये देखा गया कि सहकारी बस हमारा चल रहा था, तो सहकारी तंत्र का पुनर्गठन करना चाहिए, बोले रिफॉर्म ऑफ कोऑपरेटिव सिस्टम, मतलब और सहकारी समितियों से, क्योंकि 3.1% तो रोल था ही, उसमें और ज़्यादा रोल हो, ठीक, उसके लिए क्या किया जा सकता है उस पर ध्यान देना चाहिए, ये बोला गया। और दूसरा चीज बोला गया, केवल सरकारी तंत्र पर निर्भर ना रहकर वाणिज्यिक बैंकों की भूमिका भी होनी चाहिए। वाणिज्यिक बैंकों की भूमिका भी होनी चाहिए, role of commercial bank in village development, ग्रामीण विकास में उसको कैसे करना चाहिए, ये सब है ना। तो अब देखिए उसको कैसे करना चाहिए, इसके लिए 1970 में, फिर 1969 में 14 जो आपके राष्ट्रीयकृत बैंक थे उसका विलय किया गया, ये सब पूरा, ठीक। वो बैंकों के गठन में अदर थिंग्स में हम पढ़ेंगे ही, है ना, उसको पहले मत, उसको ये जो ग्रामीण विकास वाले चीज़ें हैं उसको पहले पढ़ रहे हैं, वो बाकी चीज़ों को बाद में देखेंगे, है ना, ठीक। इसके सुझाव के अनुसार अखिल भारतीय ग्रामीण ऋण समीक्षा समिति के सुझाव के अनुसार 1970 में, कब, 1970 में आरबीआई ने वाणिज्यिक बैंक हेतु दिशा निर्देश जारी किए। आरबीआई ने हमारे जो केंद्रीय बैंक हैं, ठीक, वाणिज्यिक बैंक हेतु दिशा निर्देश निकाला, दिशा निर्देश निकाला कि आपको क्या-क्या करना है, ठीक, कॉमर्शियल बैंक के लिए, है ना, guidelines, guidelines for commercial bank निकाला गया, ठीक। और उसमें बोले कि वाणिज्यिक बैंक क्या-क्या कर सकता है वो थोड़ा ध्यान देने, ध्यान देना है, ठीक। लेकिन गाइडलाइंस के बाद भी चार साल कोई ध्यान दिया नहीं दिया गया। 1974 में, 1970 से 1974 हो गया, बैंकों को सूचित किया गया और लक्ष्य और उपलक्ष्य निर्धारित किया गया। ये दिशा निर्देश गाइडलाइंस जारी कर देना कोई बड़ी बात नहीं है। गाइडलाइंस मतलब आपको ये ये चीजें करना है करके बता भी दिए तो बैंक थोड़ी ध्यान देगा भाई, जब तक उसका टारगेट, ठीक, और सब टारगेट या सब टारगेट मतलब इतना दिन में इतना करके दो, नहीं तो आपके बैंक को खतरा है, नोटिस भेजा जाएगा, ऐसा होना चाहिए। तो वो टारगेट है ना, 1974 में अब क्या किया गया, ये तो ध्यान दे नहीं रहे करके उनको टारगेट और सब टारगेट दिया गया, टारगेट और सब टारगेट दिया गया बैंकों को। वाणिज्यिक बैंक, वाणिज्यिक बैंक में जैसे आपके सब आईएसबीआई वगैरह हैं वो वाणिज्यिक बैंक में आते हैं, ठीक। तो वाणिज्यिक बैंक को, कॉमर्शियल बैंक को टारगेट दिया गया, ठीक। क्या क्या टारगेट था, तो सबसे पहले जितने सकल अग्रिम, अग्रिमों का, सकल अग्रिमों का, ठीक, सकल अग्रिमों का ग्रॉस एडवांस, एडवांस जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक, 33.33%। अब ग्रामीण विकास करना है आप लोगों को, मतलब जितने ऋण दोगे आप, ठीक, बैंकों को, मान लो आप बैंक हैं और आपके लिए ये फिक्स कर दिया गया कि 33.33% आप जितना 100 रुपए में केवल 33.33 रुपए आप ग्रामीण विकास के लिए ही दोगे, ठीक, ये टारगेट फिक्स कर दिया गया 33.33% केवल और केवल आप लोग कृषि, लघु उद्योग, ये ध्यान रखना किस किस में, कृषि के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, ठीक, लघु उद्योग के लिए, ठीक, स्मॉल इंडस्ट्रीज के लिए, ट्रांसपोर्टेशन, परिवहन, परिवहन से भी ग्रामीण विकास होता है क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन चालक जो होते हैं इसके उनको दिया जाए, ठीक। कृषि, लघु उद्योग, परिवहन, शिक्षा, आवास, शिक्षा एजुकेशन के लिए, ठीक, आवास के लिए, रेसिडेंस के लिए, और छोटे व्यापारी को, ठीक, स्मॉल बिजनेसमैन को, ठीक। आप जितने भी बैंकों को ये बोला गया, कॉमर्शियल बैंक को, वाणिज्यिक बैंक को, कि आप जितने भी आप दे रहे हैं, ठीक, जितने भी ऋण दे रहे हैं उसमें 33.33% इन क्षेत्रों को ही देंगे। कृषि होना चाहिए या तो लघु उद्योग होना चाहिए या तो परिवहन होना चाहिए, शिक्षा होना चाहिए, आवास होना चाहिए और छोटे व्यापारी होना चाहिए, ठीक। इन्हीं को आप मतलब मिनिमम 33.33% आप देंगे ही, मिनिमम 33.33% देंगे ही, ये लक्ष्य रखा गया था, ठीक। और 1979 तक ये सिस्टम चलेगा, बोले कब तक चलेगा? 1979 तक। आप ऐसा ही करेंगे और टारगेट पूरा कीजिए कि 1979 तक हो जाए। 1979 में इसको 40% कर दिया गया। कब कितना परसेंट कर दिया गया? 40%। और सारे के सारे बैंक अब मतलब कॉमर्शियल बैंक क्या किए, इनको लोन देना चालू किए, 40% टारगेट है करके। 1985 में ये टारगेट पूरा कर दिया गया सभी बैंकों द्वारा, ठीक, 40%। बाद, बाद में संशोधन करके 33.33 को 40% कर दिया गया था, या ये याद, ये भी याद रखना। और वो, वो 40% को भी वो अचीव कर लिए। मतलब आपको एक टारगेट दिया जा रहा है, आपका मान लो बैंक है, आपको टारगेट दिया जा रहा है कि 40% आप गांव के विकास के लिए लगाओ। और गांव का विकास कब होगा? जब कृषि, लघु उद्योग, परिवहन, शिक्षा, आवास, छोटे व्यापारी को आप लोन दोगे, ठीक। तो लोन देना चालू किए सभी बैंक, लोन देना चालू किया और उनको लिए टारगेट फिक्स कर दिए कि आप जल्दी से जल्दी कीजिए। तो 1985 तक सभी बैंक, वाणिज्यिक बैंक 1985 में ये टारगेट पूरा कर लिए थे। लेकिन टारगेट के साथ साथ इसमें एक सब टारगेट और, इसको लक्ष्य बोलते हैं और हिंदी में इसको उपलक्ष्य बोलते हैं। टारगेट के साथ साथ सब टारगेट भी दिया गया कि केवल कृषि के लिए, केवल कृषि के लिए, केवल कृषि, ओनली एग्रीकल्चर के लिए ठीक, बाकी को छोड़ दो, लघु उद्योग को, परिवहन को, शिक्षा को, ट्रांसपोर्ट को, ठीक है, बाकी को छोड़ दीजिए। केवल कृषि के लिए आप लोग 18 परसेंट लोन देंगे, ठीक, केवल कृषि, क्योंकि ग्रामीण की जो है कृषि पर निर्भर है, तो केवल कृषि के लिए इसमें बोले कि 33.33 परसेंट तो आप इन सबको मिलाकर दोगे, लेकिन केवल कृषि को 18 परसेंट दोगे, ये लक्ष्य भी होना चाहिए। लेकिन टारगेट तो पूरा कर लिया गया, सब टारगेट को 2005 तक, कब तक? 2005, सन 2005 तक 15.7 परसेंट करके, 15.7 परसेंट लक्ष्य पूरा करके छोड़ दिया गया। मतलब उपलक्ष्य प्राप्त नहीं कर सके और लक्ष्य प्राप्त कर सके, ठीक, ये याद रखना है आपको। तो इंट्रोडक्टरी पार्ट में 2005 तक था, उसके बाद रिफॉर्म किया गया और फिर से फिर नया टारगेट दिया गया, वो सब अभी नहीं पढ़ना है, इंट्रोडक्टरी पार्ट में आपको ये पढ़ना है बस, ठीक। तो हमको यहाँ पे ये याद रखना है कि टारगेट लक्ष्य को प्राप्त कर सके, उपलक्ष्य जो सब टारगेट था उसको प्राप्त नहीं कर सके। उपलक्ष्य 18 परसेंट था केवल कृषि के लिए, जो 15.7 परसेंट ही प्राप्त कर सके हम, ठीक। तो ये इंट्रोडक्टरी पार्ट है, बाकी आगे इसको कल देखेंगे, ठीक। अच्छे से याद रख लेना, आज़ादी के पहले 1931 1935 की घटना, ठीक। फिर कितना कितना परसेंट था संस्थागत 90 जब हम आज़ाद हुए तो, ठीक, कितना परसेंट सहकारिता का था, कितना परसेंट लोन साहूकारों से लेते थे, थोड़ा बहुत ये याद रखना, ठीक। उसके बाद आज़ादी के बाद क्या प्रयास किया गया ग्रामीण, फिर बैंकों की बहुत सारी स्थापना हुई, वो अदर्स में देखेंगे ही, ठीक। चलिए, thank you.